नमस्कार, आप देख रहे हैं deswanews और मैं हूं आपके साथ दक्षा प्रिया। नए साल का तोहफा मुख्यमंत्री nitish kumar दे रहे हैं। जो भी सहायक प्रोफेसर्स हैं उनको नियुक्ति पत्र बांटा जा रहा है। ऐसे में आज मुख्यमंत्री nitish kumar मीडिया कर्मियों से रूबरू हुए और उन्होंने साफ तौर पर छपरा शराब कांड को लेकर के कहा, जहां तक छपरा शराब कांड में जो मेन मास्टरमाइंड था, जो मुख्य था, उसे गिरफ्तार कर लिया गया है। उसको लेकर के मुख्यमंत्री nitish kumar ने साफ तौर पर कहा कि कार्रवाई की जा रही है और जगह-जगह से लोग पकड़े जा रहे हैं। जो भी शा-, शराब का आयात या निर्यात कर रहे हैं उन पर कड़ी नजर रखी जा रही है और उन्हें पकड़ा जा रहा है जो भी इसमें संलिप्त है। क्या कुछ कह रहे हैं मुख्यमंत्री nitish kumar इस पूरे मामले पर, आइए आपको सुनाते हैं।
देखिए, जो कुछ भी हुआ है उस पर बहुत ही गंभीरता से एकदम सरकार की तरफ से सब लोग, दोनों डिपार्टमेंट के लोग पूरी तरह इस पर देख रहे हैं कहाँ क्या है और एक एक चीज़ की जांच कर रहे हैं कि कहाँ कैसे हुआ, कौन किया, कौन लाया, एक एक चीज़ को देख रहे हैं। और जैसे ही घटना घटी थी उसके बाद तो ये सब तरह तरह की बात आई, वो तो छोड़ दीजिए, उस पर हमको कुछ नहीं कहना है। लेकिन जैसे ही घटना घटी थी उसी समय हमने अधिकारियों से कहा कि भाई क्या हुआ है, कैसे हुआ है, इसको तत्काल देखिए। और सबको कहा गया है कि एक एक चीज़ पर नज़र रखिए, तो कोई गड़बड़ काम कर रहा है तो उस पर नज़र कैसे नहीं है। ये सब हम लोग पहले ही कह दिए थे और उसके बाद ही तरह तरह की बात आने लगी तो हम लोग क्या कहते हो ही रहा है, तो कर रहा है, बिल्कुल करेगा।
बहुत सारे लोग तो यहाँ से करके बाहर भाग जाते हैं, इन पर तो शिकंजा कसना होगा ना, एक बड़ी चुनौती है।
देखिए, एक सबसे बड़ी बात है कि एक तो इतना आप जान लीजिए, ज़्यादातर लोग तो शराबबंदी के पक्ष में हैं, लेकिन क्या करिएगा, कुछ लोग तो होता ही ना, हम लोग शुरू से न कर रहे हैं, तो इधर उधर करता है, वो अच्छा काम नहीं करता है, समझाया जाता है, और फिर भी जिनको जिम्मेवारी दी जाती है उसमें भी सब ठीक ढंग से कभी-कभी काम नहीं करता है, तो एक्शन उस पर भी होता है। तो इसलिए एक एक चीज़ को देखा जाता है कि भाई कहीं कुछ हो रहा है देखिएगा ना। तो आजकल देख रहे हैं कहाँ कहाँ पकड़ा रहा है, कहीं कोई बाहर से आ रहा है, कहीं कोई अंदर कर रहा है, तो रोज पकड़ा रहा है, गिरफ्तार कर रहा है। और हमने ये कह दिया है कि बिना मतलब का लोगों को नहीं, असली जो करता है अंदर तौर पर उसी को खोजिए और उसी को पकड़िए, ये हमने कहा है लोगों को।
तो सुना आपने कि छपरा में जहरीली शराब कांड को लेकर मुख्यमंत्री nitish kumar का क्या कुछ कहना था। जिस तरीके से छपरा की जहरीली शराब कांड में कई लोगों की इसमें मौत हो गई, कई लोग जो है उन्होंने अपनी जान गंवा दी। इसको लेकर के अब जो मास्टरमाइंड था उसे पकड़ लिया गया है। तो इसको लेकर के मुख्यमंत्री nitish kumar ने अपना बयान दिया है। deswanews में फिलहाल के लिए इतना ही। बने रहिए हमारे साथ देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए। धन्यवाद।
सिर्फ खबर दिखाना deswanews का मकसद नहीं, deswanews की कोशिश है कि समाज की सूरत बदलनी चाहिए। deswanews पर वीडियो देखने के लिए लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना न भूलें।